कर सोसाइटी आफ केरियर टेक्नालजी एवं चन्रिकास महासावरा द्वारा संचालित इस जिलोजी के जेनेटिक्स क्लास में आपका स्वागत है आज हम लोग हाइब्रिडोमा टेक्नालजी के बारे में बात करेंगे जिसकी खोच 1987 में जॉर्ज कोहलर एंड सीजर माइलस्टीन ने की थी जिसके लिए बात में उन्हें नोबल पुरक्सकार से भी समानित किया था ऐसा होता है कि हमारी शेरीव में रोगों से लड़ने के लिए डबलू बीसी सफेद रक्सकणी को इसकाएं जो होती हैं कि उनमें एक होती हैं लिंफोसाइट और लिंफोसाइट बननने के बाद रिट बोन मेरों में बनती है और बनने के बाद उनकी बीच में प्रॉसेसिंग होती है या तो वह thai mumu में चले जाते हैं और उसके अंदर जाकर कि क्या होता कैसे होता है यह कुछ नहीं मालूम बस यह कि उनकी कुछ प्रापर्टी बदल जाती है और जब फिर से ब्लड सर्कुलेशन में आ जाते हैं तो उन्हें कहते हैं टी लिम्फोसाइंट और दूसरे कुछ ऐसे हैं कि वो कहां पर उनकी प्रासेसिंग होती है एडल्टी स्टेज में यह मालूगी नहीं है बस इत्ता मालूम है कि बर्ड्स में क्लोईका के पास एक ग्लेंड होता है जिसे कहते हैं वर्सा आफ फैब्रीशियस तो उनमें इनकी प्रासेसिंग होती है इसले इनका नाम वी लिम्फोसाइट रख दिया गया है लेकिन हैं युमन बिइंग में अडल्ट में कहाँ प्रासेसिंग होती है मालूम ही नहीं है फिल्हाल जो दूसरी कैटेगरी है उसे कहते हैं वी लिम्फोसाइट जो टी लिम्फोसाइट है वो फैकोसाइट आसिस करते हैं फैकोसाइट आसिस में क्या होता है कि जैसे कोई रोग उप्पन करने वाला बैक्टिरिया या वाइरस कोई प्रेटोजन कि टेच में आ गया तो यह डवलो बीसी क्या करते हैं कि उसके चारों तरफ स्यूडोपोडिया बना लेंगे और उसको अपने अंदर एंगल्फ कर लेंगे और फिर सेल के साइटो प्लाज में डैसोसोमल एंजाइंस के तरफ से डाइजेस्ट कर लेते हैं और दूसरे जो भी लिंफोसाइट सेल्स होती हैं वो कोई भी विदेशी तक तो जब हमारे श लेकिन जब कल्चर मीडियम में वी लिंफोसाइट सेल्स को कल्चर किया जाता है तो यह बी लिंफोसाइट सेल्स इनके डिवीजन से एक फिर बनती है प्लाज्मा सेल्स और ये प्लाज्मा सेल्स ही एंटी बॉडी बनाती हैं लेकिन जब इन्हें कल्चर मीडिया में कल्चर किया जाता था तो आट्सदस जेनरेशन के बाद ये डिवाइड करना बंद कर जेती थी दूसरी चरफ इसी बी लिंफोसाइड सेल का एक कैंसर सेल पाय जाता है जीसे कहते हैं माईलोमा और माईलोमा जो कैंसर सेल है मतलब वो हमेशा डिवाइड ही करता रहता है उसका विभादन होना रूपता नहीं है तो यह जर्ज कोहलर और सीजर माईलस्टिन ने ऐसा एक टेकनिक डिवलक किया की इन दोनों प्रकार की कोश्काओं को लेकर के फ्यूज कर दिया और फ्यूज करने के बाद जो एक सेल बना उसे उन्होंने नाम दिया हाइब्रिड़ोमा तो यह hybridoma इसमें दोनों की प्राइटी पाई जाती थी एक तरफ से यह नॉर्मल प्लाज्मा सेल की तरह antibody भी बना लेता था और दुसी तरफ cancerous myeloma cell की तरह से वह हमेशा डिवाइड होता रहता था तो उससे Petri dish में कल्चर में करके हमें खुब सारी एंटी बॉटीज मिल जाती थी अब ये इस सी को हाईग्लोडोमा टेकनोलजी कहते हैं तो ये कैसे संभा हुआ आईए तब इसको देखते हैं तो जैसा कि आप जानते हैं कि सेल मेंब्रेन में लेपिड और प्रोटीन की सेंडवीच से मिल करके बने होते हैं और इसमें जो लेपिड की लेर होती है दूहरी वो उसमें कुछ हिस्सा तो ठोस खी और मखन की तरह से होता है और कुछ हिस्सा तेल की तरह से फ्लूइड भी होता है एक केमिकल है पॉली इथाइलीन ग्लाइकॉल तो पॉली इथाइलीन ग्लाइकॉल की खास्यत यह है कि यह सेल की फ्लूइडिटी को बढ़ा देता है वेज़ोंसेद सेल मेंब्रेन की फ्लुइडीटी को बढ़ा देता है उससे फ्लूइड कर देगा तो क्या होता है कि यह जो दोनों सेल हैं एक तरह तो माईलोमा सेल और दूसरी प्लाज्मा Camp ये दौनों की मेंब्रेन एक दूसर मिल जाती है और एक संग्युत कोशिका बन जाती है जिसे हाइब्रोमा कहते हैं लेकिन अब पैग इस्तेमाल करने के बाद कल्चर मीडियम हमारे पास तीन प्रकार की कोशिकाइम होगी कुछ तो अन्फ्यूजड माईलोमा सेल्स होगी कुछ अन्फ्यूजड प्लाज्मा सेल् हमें क्या करना है हमें सिर्फ माईलोमा हाइब्रोमा सेल्स चाहिए बाकि जो अन्फ्यूजड माईलोमा सेल्स है या प्लाज्मा सेल्स हो नहीं चाहिए तो इसके लिए तीसरा स्टेप क्या है कि एक मीडियम है जिसे कहते हैं हैट मीडियम हैट मीडियम हाइपो जैन्थीन Aminopterine I-Medine Hat medium में जब grow करते हैं, तो उसमें क्या करते हैं? ये सिर्फ जो Fused Hybridoma cells हैं, वो तो survive करते हैं, और जो Unfused 주 maloma cell यह प्लाज्मा cell वो survive नहीं कर पाते हैं, क्योंकि Hybridoma cells जो है, वो HGPRT positive होता है, और बाकी दोनों cells क्या होते हैं? एच्ची पी आटी संजाइम होते हैं मतलब यह है कि अपतिया में तो यह एच्ची पी आटी एंजाइम होगा हैइज प्यार्टी किया है हाइपंचीन कुबानोसीन फास्फो राइबोजल ठ्रंसफर इज तो यह इनके अंदर hybridoma cell के अंदर ये enzyme होता है, लेकिन जो unfused plasma cell या myeloma cell हैं उनके अंदर नहीं होता है, वो hdprt negative होते हैं, तो head medium में जो हम रखेंगे तो क्या होगा, ये जो fused hybridoma cells हैं, वो तो survive कर जाते हैं, और वो multiply करती जाती हैं, लेकिन unfused myeloma cell और plasma cells नहीं grow कर बाएं, तो हमें एक पूरी culture मिल जाती है, पूरी generation population मिल जाती है, hybridoma cell की, और इस hybridoma cell में खासियत क्या है, कि ये एक तरफ तो plasma cell की तरह से antibody भी बनाती रहती हैं, और दूसरी ये cancerous myeloma cell की तरह से हमेशा divide भी होती रहती हैं, तो हमें दोनों फाइदे मिल गया है, कि वो हमेशा divide भी होत होती रहती है, और antibody भी बनाती रहती है, उस antibody से हम दवाएं बना सकते हैं, इसको कहते हैं, hybridoma technology, अब इसने एक और इन्हों नई बात निकल करके आई, कि ये mca, mca का मतलब होगा, monoclonal antibody, monoclonal, normally क्या होता था, जैसे हमें pancreas में पाए जाने वाले insulin और glucagon hormone की, कि अगरिश में antibody बनानी है, तो हमने pancreas के cell लिए, अब उसमें media में क्या है, insulin भी है, glucagon भी है, somatostatin भी है, gastrin भी है, कहीं जरीके के chemicals हैं, तो उससे जो antibody बनेगी, वो कई प्रकार की antibody का measurement बनता है, उससे क्या करते हैं, polyclonal antibody, लेकिन यहां पर क्या है, कि चुकि एक ही तरीके की antibody बनाने वाली cell के fusion से हमने बनाया है, hybridoma, तो ये एक ही प्रकार की antibody बनाएगी, जो highly pure होगी, जिसको कहते हैं, MCA या monoclonal antibody, अब इस चीज़ के और भी बहुत सारे फायदे हुए हैं, और पिछले 70 साल में, दुनिया में जो medical science या जी विज्ञान के छेत्र में होने वाली कुछ मुहत्पूर discoveries हैं, उसमें से ये भी है, इसके खोजकरता को भी नोबुल पुरसकार से सम्वानिज किया गया था, एक और बड़ी समस्या है, drug delivery system, drug delivery system का मतलब ये है, कि हम सपोज, हमें लीवर में जॉन्डिस हुआ है, और हम उसकी दवा खा रहे हैं, तो वो दवा हमने खाई, और मुह से होकर के भूजनली में गई, भूजनली से फिर एब्जार्ब होकर के ब्लड में गई, ब्लड में होकर के वो लीवर में भी जा तो अधिक दवा खर्च करनी पड़ती है, और इससे हमें एक ऐसा सिस्टम बना सकते हैं, एक तो नया सिस्टम है, लाइपोसोम का, लाइपोसोम् जो होते हैं, इसने आर्टिफिशल सेल कह सकते हैं, आप, सेल के साइस के आर्टिफिशल थैले हैं, जिसमें कि उसी प्रकार के फास्फोलिपिड और प्रोटीन को ले करके, अर्ट्रसॉनिक वेप से ट्रीड करते हैं, तो वो थे ड़ैदी बना लेतं हैं जिने उनके अंदर हमने कोई दवा हमें देनी है तो वो दवर ली उसमें और उसकी दीवाल में मान ली क्यक् Berger को खर्दी और लिए कुछ याइसे जरूर होंगे जो और दूसरी's को में नहीं होंगे तो हम क्या करते हैं कि जो लीवर की कोश्काओं में जो एंटीजेंस हैं उसके अगेंस्ट हाइब्रोडोमा टेकनोलोजी से हमने एंटीबॉडी बना ले अब इसको सेल मेंब्रेन लाइपोसोम बनाया हमने और लाइपोसम की मेंब्रेन से उस हाइब्रोमा को टैक कर दिया तो क्या होगा अब शरीट के अंदर जाकर के ब्लट में जाने के बाद वो सारा का सारा मॉलिक्यूल लीवर सेल की ही तरब जाएगा और बाकी हार्ट लंग लीवर वगरे में नहीं जाएगा तो एक तो इसमें दो वादे हैं गवाकि कम माट्रा से भी काम चल जाएगा और दूसरा इसमें और दूसरे में जाती वो दवा जहां उसकी जरूरत नहीं थी तो वह उनीके सिफेक्ट्स पैदा करती तो वो साइड़ भी नहीं हो पाएगी तो इससे यह फायदा है यह माड़न सिस्टम है ड्रग ड दवाद दिये तो रिट के अंदर ब्लड में जाने के बाद वो जिस अंग को जाना है अधिकांश मॉलेक्यूस उसी अंग तक जाते हैं अभी पालतू-पशुमें जो पाय जाने वाली मौत्वू डिस्कवरीज में से एक है धन्यवाद।